जी हाँ दोस्तों, मैं राकेश आप लोगों को आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। सबसे पहले ExamWarriors की टीम की ओर से सभी देशवासियों को 75वीं स्वतंत्रता दिवस की बहुत बड़ी बधाइयाँ। चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग बिहार एसएससी से रिलेटेड जो आज का लेटेस्ट अपडेट है उससे बात करेंगे। क्या छोटी-छोटी गलतियों पे आयोग अभ्यर्थियों को बाहर कर देगी और गलतियों का क्या उपाय होगा, और 70+ वाले documents को तैयार रखें। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, तो इसको जानने के लिए कृपया वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको पता चल जाएगा कि क्या इसका अर्थ क्या है, क्या उपाय है, सारी बातें आपसे आज मैं करूँगा। तो चलिए वीडियो को अंत तक देखना है आप लोगों को, और जो भी चैनल पे नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते होंगे कि बिहार एसएससी इंटर स्तरीय एग्ज़ाम का जिसका मेंस रिजल्ट, फिजिकल, टाइपिंग सारे क्लियर हो चुके हैं, यानी कि सारा एग्ज़ाम हो चुका है। अब आयोग का बस काम रह गया है कि वह documents वेरिफिकेशन लिस्ट बनाए और जितना जल्दी हो सके उसको प्रकाशित किया जाए। इसको लेकर के एक न्यूज़ भी आई हुई थी कि जो इंटर बिहार एसएससी प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा के रिजल्ट का इंतज़ार होगा ख़त्म, 13,120 को मिलेगी नौकरी। और इस न्यूज़ पेपर में आपने देखा भी होगा कि इसमें बाकायदे पूरा क्लियर कट लिखा हुआ है कि बिहार एसएससी की ओर से राज्य के 32 विभिन्न कोटि के 13,120 पदों पर नियुक्ति के लिए प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा का फाइनल परिणाम इसी माह जारी किया जाएगा। और एक डेट भी फाइनल किया गया है इसमें कि 25 अगस्त के बाद आयोग इन परीक्षाओं का रिजल्ट जारी करेगा। यानी कि आपका जो documents वेरिफिकेशन लिस्ट है वह 25 अगस्त तक जारी हो सकता है, यानी 25 अगस्त के बाद किसी भी टाइम जारी हो सकता है, जैसा सचिव सर का भी बयान आया हुआ था। अब अगर हम बात करें कि कुछ ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने कमेंट्स के माध्यम से ये जानने की कोशिश करी है कि सर हमारा फॉर्म भरते टाइम कुछ और था या कुछ और कास्ट थे, अब कुछ और कास्ट कैटेगरी में आ गए हैं। दूसरा चीज़ है कि किसी ने documents में किसी का कुछ नंबर था, उसने एंट्री करते टाइम कुछ और डाल दिया। उसके बाद कुछ ऐसे भी कैंडिडेट्स हैं जिसके नाम में स्पेस यूज होता है, या कह लीजिए कि सर्टिफिकेट में स्पेस यूज हुआ हुआ है, लेकिन फॉर्म भरते टाइम उसने स्पेस यूज़ नहीं किया है। तो कुछ बहुत सारे ऐसी छोटी छोटी गलतियाँ होती है जिसकी वजह से आप परेशानी में पड़ सकते हैं। लेकिन अब बात रही कि अगर गलतियाँ हो गई है तो उसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो सबसे पहली बात दोस्तों कि अभी उस गलतियों से आपको परेशान नहीं होना है। मैं तो पहले ये बता दूँ कि आपको उन गलतियों से परेशान नहीं होना है, बस आपका डेट ऑफ बर्थ सही होना चाहिए, इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखिएगा। नेम आपका सही होना चाहिए, और जो अदर मतलब कि कास्ट अगर आपने गलत डाले हैं तो अगर गलत डाला गया है तो वो आपको उस कास्ट में अगर मान लीजिए आप नहीं आते हैं और गलती से वो कास्ट अगर डाला गया है तो आपको वो कास्ट documents वेरिफिकेशन के टाइम जो है आप उसमें कंसीडर ना करके आपको डायरेक्ट जनरल कैटेगरी में डाल दिया जाएगा। तो इसलिए कास्ट वाले जितने भी फ्रेंड्स हैं जिन्होंने गलत कास्ट डाली है तो वो documents वेरिफिकेशन के टाइम उनको जो है जनरल कैटेगरी में कंसीडर किया जाएगा। उसके बाद रही बात कि सर नेम स्पेलिंग में प्रॉब्लम है, तो बच्चों ये आप ध्यान रखिएगा कि आपके नाम में कोई गलती नहीं होनी चाहिए, लेकिन अगर फादर्स नेम में है या मदर्स नेम है उसमें गलतियां हैं तो उसको सुधारा जा सकता है। जब आप documents वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो आपसे एक फॉर्म भरवाया जाएगा, बस ये आपको ध्यान रखना है कि उस फॉर्म में हमें कोई गलत इन्फॉर्मेशन नहीं डालनी। उसके बाद रही बात कि अगर इससे भी आयोग अगर इस चीज़ को नहीं मानती है तो भाई इसका लास्ट सॉल्यूशन यही है कि अगर कोई भी गलतियां हैं तो उसका आप एफिडेविट लगा सकते हो, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और जैसा कि आप लोगों ने फ्रेंड्स मैं इसमें ये भी बता रहा हूँ कि 70 प्लस वाले documents क्यों तैयार रखें, तो इसका भी रीज़न है। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे कि पिछले फिजिकल एग्ज़ाम जब हो रहे थे तो कई सारे ऐसे अभ्यर्थी पकड़ाए हैं जिसका थंब इम्प्रेशन या कह लीजिए कि बायोमेट्रिक चेकिंग में मैच नहीं किया है, यानी कि उन्होंने अपना मेंस का एग्ज़ाम या प्री का एग्ज़ाम किसी और के द्वारा दिलवाया था, लेकिन फिजिकल वो खुद देने गए थे, इस कारण से वो पकड़े गए। अब रही बात कि अगर फिजिकल पोस्ट में करीब 15-20 अभ्यर्थी पकड़ाए हैं तो आप ये मान कर चलिए कि टोटल वैकेंसीज़ में यानी कि प्री और मेंस में कितने बच्चे बैठे होंगे, अभी ये कहना मुश्किल होगा कि एग्जैक्ट कितने बैठे होंगे, लेकिन ये सारे के सारे documents वेरिफिकेशन में डेफिनेटली पकड़ाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। क्योंकि जब आपका documents वेरिफिकेशन होता है उस टाइम आपका बायोमेट्रिक मैचिंग होगा, और उस टाइम अगर आपका मैच नहीं करता है तो आपके विरुद्ध डेफिनेटली कार्रवाई होना तय है।
इसीलिए और दूसरा चीज़ कि सचिव सर ने भी बोला था कुछ दिन पहले कि जो है Counselling के लिए ढाई गुना कैंडिडेट्स को अगर बुलाएंगे तो आप ये मान के चलिए कि ढाई गुना कैंडिडेट्स अगर आते हैं तो ये कट ऑफ बहुत, यानी documents वेरिफिकेशन का जो कट ऑफ होगा वो बहुत ही नीचे चला जाएगा। इसीलिए 70+ वाले स्टूडेंट्स से हमारा यही अनुरोध होगा कि आप लोग, या सजेशन होगा कि आप लोग जो है अपना documents सारे तैयार रखिएगा, क्योंकि बहुत जल्द जो है आपका documents वेरिफिकेशन लिस्ट बन के तैयार हो रहा है और प्रकाशित किया जाएगा। इसीलिए अपना documents के मामले में आपको कोई गलती ना हो, इसीलिए आप अभी से अपने documents पर ध्यान देना स्टार्ट कर दीजिए और सारे documents को इकट्ठा कर लीजिए ताकि आपको documents वेरिफिकेशन में कोई प्रॉब्लम ना हो। और दूसरा चीज़ कि 70+ वालों का क्या जॉब होगा, तो ये चांस भी बनता है बच्चों, क्योंकि आप जानते हो कि ऐसे भी कैंडिडेट्स हैं, या कह लीजिए कि ऐसा भी हुआ है कि आपको ढाई गुना अगर कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा तो ऐसे कैंडिडेट्स डेफिनेटली छट जाएंगे जिसका बायोमेट्रिक मैचिंग नहीं होगा। दूसरा चीज़ कि सारे, अ, अ, स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो ज्वाइन ही करेंगे, ये भी कहना आपके लिए मतलब मुश्किल होगा, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका जॉब कहीं ना कहीं है, यानी वो कहीं ना कहीं ज्वाइन किए हुए हैं और अ-, अगर उनको मनचाहा पोस्ट नहीं मिलता है तो आप मान के चलिए कि वो ज्वाइन नहीं करेंगे। इसीलिए चांस बनता है कि जितने भी कैंडिडेट्स को ये documents वेरिफिकेशन में बुलाएंगे, आप देखिएगा कि एक बार नहीं दूसरे बार लिस्ट में या तीसरे लिस्ट तक आपकी ज्वाइनिंग हो सकती है। दूसरी बात कि हमारा आयोग से यही अनुरोध होगा कि सर आप लोग वेटिंग लिस्ट डेफिनेटली जनरेट करिएगा और दूसरी चीज़ कि इस वैकेंसीज़ को बैकलॉग नहीं होने दीजिएगा। जितना भी लिस्ट हो सके निकाल करके आप जो है इस वैकेंसीज़ को कंप्लीट करने का काम कीजिएगा, क्योंकि ये वैकेंसी बहुत ही पुरानी हो चुकी है। अब ये 2014 की वैकेंसी थी ये, और ये बहुत ही पुरानी हो चुकी है, इसीलिए प्लीज़ इसको बैकलॉग नहीं होने दीजिएगा। और सभी अभ्यर्थियों से मेरा यही मांग है या यही अनुरोध है कि आप लोग भी आयोग पर इस चीज़ का ज़रूर दबाव डालिएगा कि एक तो वेटिंग लिस्ट जनरेट किया जाए और दूसरा कि बैकलॉग वैकेंसीज ना हो पाए, यानी कि जब तक ये सीटें भर नहीं जाती है तब तक आपका लिस्ट जनरेट करना चाहिए। तो चलिए आज के वीडियो में इतना रखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।